गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। अब हम जो है कुछ सेसाइल और पेलेजिक ट्यूनिकेट की लाइफ हिस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे। इनमें Ascidia, Herdmania, Pyrosoma, Salpa, Doliolum, Oikopleura ये हैं। तो सबसे पहले लेते हैं Ascidia की लाइफ हिस्ट्री। Ascidia का सिस्टमेटिक पोजीशन देखें तो phylum Chordata, sub phylum Urochordata, class Ascidia और ऑर्डर एंटेरोगोना और जीनस Ascidia. जनरल कैरेक्टर्स हैं इसे Ascidia हर्डमानिया से काफ़ी मिलता जुलता है, ये सॉलिटरी होता है और सेडेंट्री होता है, स्थानबद्ध होता है ट्यूनिकेट, जो कि सभी डेप्थ में पाया जाता है, समुद्र की सभी गहराइयों में पाया जाता है और, और किसी चट्टान से चिपके हुए अवस्था में पाया जाता है। The body is 10 to 15 centimetre appear to the wrinkled sac, एक झुर्रीदार एक थैले के समान संरचना के अंदर वो उसका शरीर जो है अटैच रहता है ब्रॉड बेस के द्वारा, जिसमें फुट कहते हैं उसे। टेस्ट इसके शरीर के ऊपर चारों ओर एक टेस्ट पाया जाता है थिक ब्राउन कलर का, जिसमें दो साइफन होते हैं, एक तो ब्रैंकियल अपर्चर होता है और एक एट्रियल अपर्चर होता है, और उसके नीचे गिल्स फेरिंग्स पाया जाता है। इस फेरिंग्स के अंदर न्यूमरस गिल्स होते हैं। The spacious pharynx, काफ़ी बड़ी फेरिंग्स होती है जिसमें एक ट्रांसवर्स रो के रूप में ये अरेंज रहते हैं। लगभग दो ढाई लाख गिल स्लिट्स एक फेरिंग्स में पाए जाते हैं। इसमें लिवर नहीं होता, heart is present but, but heart पाया जाता है। Brain lies dorsal to the neural gland, neural gland के डोर्सल में ब्रेन पाया जाता है। इसका अगर एनाटॉमी देखें Ascidia की तो ये दो छिद्र हैं जिसे ब्रेंकियल साइफन या बक्कल साइफन कहते हैं और ये एट्रियल साइफन है। इनमें छिद्र पाए जाने वाले इनको छिद्रों को ओरल अपर्चर और एट्रियल अपर्चर कहते हैं। ये ओरल अपर्चर फेरिंग्स में खुलता है, फेरिंग्स छिद्रयुक्त होती है और ये उसोफेगस के माध्यम से स्टमक में खुलती है, स्टमक से इंटेस्टाइन के द्वारा ये एट्रियल एट्रियम के अंदर खुल रही है एनस के माध्यम से। और इसी प्रकार से इसमें गोनाड्स हैं, वो गोनाड्स भी इसी ये इसकी ओवरडक्ट और ये इसकी वासा डिफरेंस, ये दोनों ही एट्रियम में खुल रहे हैं। इस प्रकार से ये इसकी एनाटॉमी। इसके बाद डोर्सल ट्यूबरकल इसके ऊपर पाया जाता है, फेरिंग्स के ऊपर, जो उसको ऊपर से सहायता प्रदान करता है और एक सपोर्टिंग रॉड का काम करता है। एक्सक्रीशन के लिए एक्सक्रीटरी वेसिकल पाए जाते हैं जो स्टमक के ऊपर स्थित होते हैं। ये सिंगल हर्माफ्रोडाइट एनिमल होते हैं जिनमें इनमें नर और मादा दोनों एक ही प्राणी के अंदर पाए जाते हैं। इनकी life history include the tailed tadpole larva. इनकी लाइफ हिस्ट्री में टेल्ड टैडपोल लार्वा होता है, यानी रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस इनके अंदर पाई जाती है। रेट्रोग्रेस रिप्रोडक्टिव सिस्टम अगर इसका देखें तो हर्माफ्रोडाइट एनिमल होते हैं। इनके गोनाड्स सैक लाइक होते हैं, थैले के समान होते हैं, जो इंटेस्टाइन के एसोसिएशन में ये अटैच रहते हैं, मीजोडर्मल ओरिजिन से बनते हैं। ओवरी और टेस्टिस दोनों ही, दोनों की जो गोनोडक्ट हैं वो एट्रियम में खुलती हैं। इनकी सेक्स सेल जो हैं वो एट्रियम में त्याग दी जाती हैं, एट्रियम से एट्रीपोर के द्वारा बाहर त्याग दी जाती हैं और समुद्र में के बाहर के पानी में इनमें फर्टिलाइजेशन होता है। फर्टिलाइजेशन हमेशा क्रॉस होता है इनमें, सेल्फ फर्टिलाइजेशन नहीं होता, क्योंकि इनमें एक ही प्राणी के ओवम और स्पर्म का जो मैच्योरेशन है वो अलग-अलग होता है, इसीलिए वो क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है।
सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अलावा इनके अंदर कभी-कभी बडिंग भी देखी जाती है और रीजनरेशन की पावर भी Ascidia में पाई जाती है। Development and life history. The development इसका बहुत ही इंटरेस्टिंग टाइप का डेवलपमेंट होता है। इसका ऑन्टोजेनिक जो डेवलपमेंटल प्रोसेस है वो इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट होता है, मतलब लार्वा के माध्यम से होता है। Development is the accompanied with the larva metamorphosis, जिसे एसिडियन टैडपोल भी कहते हैं। Phenomenon of metamorphosis include a series of changes, जिसमें कि एक बहुत सारे एक क्रम है बदलावों का, जिसमें एक सुविकसित लार्वा एक अल्प विकसित वयस्क के अंदर रूपांतरित हो जाता है। इसमें metamorphosis most most of the animals में प्रोग्रेसिव होती है, लेकिन इनके अंदर रेट्रोग्रेसिव होती है। इसकी जो लाइफ स्टाइल लाइफ साइकिल है उसको हम दो कैटेगरीज में बांट सकते हैं, प्री लार्वल स्टेज और larval stage. Pre larval stage में एग्स, इसके एग्स से लेकर के एग स्मॉल होते हैं, यॉक लेस होते हैं, उनमें जो है उनमें एक कवरिंग झिल्ली पाई जाती है जो उनको तैराने का काम करती है। क्लीवेज इनमें होलोब्लास्टिक होता है, इक्वल होता है, इन शुरुआत में इक्वल होता है, बाद में अनइक्वल हो जाता है। एट सेल स्टेज जब बनती है तो उसकी चार ऊपर की जो कोशिकाएं हैं वो एपीब्लास्ट बनाती हैं, आकार में बड़ी होती हैं, और नीचे वाली हाइपोब्लास्ट बनाती हैं जिनसे आगे चल करके एंडोडर्म बनती है। एट सेल स्टेज में ये जो क्लीवेज है वो सेट हो जाता है और फिर उसके बाद में स्फेरिकल सीलोब्लास्टुला बन जाता है, जिसके अंदर की जो गुहा है उसे, उसे अंदर की गुहा जो है उसे ब्लास्टोसील कहते हैं। उसके बाद में जब ये चौंसठ और 128 सेल की स्टेज पे पहुंचता है तो इसके अंदर इन्वेजिनेशन की प्रक्रिया, एपिबोली और इन्वेजिनेशन की प्रक्रिया होती है, यानी कोशिकाओं का अंतर्गमन शुरू होता है और जहां से अंतर्गमन शुरू होता है उस जगह पर एक नई गुहा बनती है जिसे आर्केंट्रॉन कहते हैं, और वो ब्लास्टोसील केविटी को रिप्लेस कर देती है और एक नया छिद्र बनता है जिसे ब्लास्टोपोर कहते हैं, और ब्लास्टोपोर आगे चल करके एनस का निर्माण करता है। उसके बाद जो न्यूरल प्लेट है इसकी, एक्टोडर्म जो होता है वो न्यूरल प्लेट होती है, वो न्यूरल प्लेट न्यूरल ट्यूब का बनाती है, फॉर्मेशन करती है, जिससे न्यूरल ट्यूब बनती है, जिससे नर्वस सिस्टम बनता है आगे चल करके। Along with mid dorsal line, mid dorsal line पर एक आर्केंट्रॉन नोटोकॉर्ड को बनाती है और नोटोकॉर्ड उससे आर्केंट्रॉन के ऊपर बनती है। लार्वल स्टेजेस, लार्वल स्टेज में about three days and with the further development the neurula stage transform into free swimming ascidian tadpole larva, जिससे इसमें ये Ascidia है, Ascidia से ये ओवम और स्पर्म निकले और ये समुद्री पानी में आकर के जाइगोट बनाया, जाइगोट से एक डेवलपमेंट हुआ और लार्वा बना, लार्वा आकर के अपने एडेसिव पेपिला से चिपक गया किसी आधार से, चिपकने के बाद में अपना रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस के बाद में ये वयस्क Ascidia में कन्वर्ट हो गया। Fully grown tadpole is highly motile होता है, does not take food from outside, बाहर से भोजन नहीं करता, नॉन फीडिंग फॉर्म होता है, इलोंगेटेड सिलिंड्रिकल बॉडी होती है, दो रीजन्स में बटा होता है, हेड और टेल में। Whole body is covered with tunic, test की टेस्ट, टेस्ट से आवृत होता है इसका शरीर, हेड इसका एलिप्टिकल होता है, तीन एडेसिव पेपिला पाए जाते हैं इसकी, जिसे मिड डोर्सल, एक तो मिड डोर्सल होता है और दो वेंट्रोलेटरल होते हैं। एडेसिव पेपिला अटैचमेंट का काम करते हैं मेटामॉर्फोसिस के दौरान।
टेल लेटरली कॉम्प्रेस्ड होती है और उसके चारों ओर एक कॉडल फिन पाई जाती है और वेंट्रल फिन जो है वो कंटिन्यूस अलोंग टेल की कंटिन्यूस होती हैं। Central nervous system is situated to the dorsal to the notochord. Notochord में जो न्यूरल ट्यूब बनी थी वह उसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम बनाता है और आगे चल करके सेंसरी वेसिकल के रूप में कंडेंस होता है, जिसे इसका ब्रेन भी कहते हैं। सिंगल मीडियन आई होता है कंटेनिंग जो फोटो रिसेप्शन का काम करती है। रेटिना होता है, पिगमेंटेड लेयर होती है, कॉर्निया होता है, लेंस होता है, is present in the inner wall of the hollow sensory vesicle. तो ये सारा का सारा फोटो रिसेप्शन के लिए होता है, प्रकाश संवेदी अंग होते हैं। एक ऑटोसिस्ट पाया जाता है जो संतुलन बनाने का काम करता है, वेंट्रल साइड में होता है। Rear wall is usually bears a ocellus. Cylindrical nerve cord is not much differentiated into hollow throughout the length. पूरी लेंथ लंबाई में होलो नहीं होती है वो। Notochord is restricted only tail region, tail region के तक ही वो सीमित होती है नोटोकॉर्ड। सेगमेंटल मसल्स पाई जाती हैं और एलिमेंट्री कैनाल रूडिमेंट्री होती है, माउथ प्रेजेंट होता है लेकिन खुला हुआ नहीं होता है। इसकी फेरिंग्स थैले के आकार की होती है, सुविकसित होती है एंड फुली डेवलप्ड एंडोस्टाइल होती है। गिल स्लिट्स होती हैं इसमें, नॉन फंक्शनल हार्ट होता है, एपिकार्डिया के नीचे इसमें पाया जाता है और इसमें एंडोस्टाइल पाई जाती है। पेयर्ड एट्रियल सैक पाए जाते हैं। Just after hatching tadpole becomes the photo positive and geo negative हो जाता है, यानी कि प्रकाश के विपरीत दिशा में ये गमन करने लगता है, यानी समुद्र की गहराई में। मेटामॉर्फोसिस इस प्रकार की, की है कि फ्री स्विमिंग जो टैडपोल है वो कुछ पीरियड के बाद में वो स्लगिश हो जाता है। स्लगिश से मतलब एक जगह स्थिर हो जाता है, एक्टिव लाइफ से इनएक्टिव हो जाता है। It soon attaches to the sea weed या किसी स्टोन से या किसी समुद्री खरपतवार से चिपक करके और फिर उसके फास्ट डिजनरेशन होता है, जिसमें इसे मेटामॉर्फोसिस रेट्रोग्रेसिव कहते हैं। इसके कुछ रेट्रोग्रेसिव चेंजेस हैं और कुछ प्रोग्रेसिव चेंजेस हैं। सबसे पहले लेते हैं retrogressive changes. Just after fixation length of the tail become greatly diminished. लंबाई उसकी टेल की सबसे पहले खत्म हो जाती है। Nerve cord restricted to trunk region तक रह जाती है और नोटोकॉर्ड कॉइल्ड हो जाती है, डिसऑर्गेनाइज्ड हो जाती है, फाइनली डिसअपियर हो जाती है। ट्रंक जो है वो ब्रॉडन्ड हो जाता है, चौड़ा हो जाता है इसका धड़। नंबर ऑफ स्ट्री डिमिनिश हो जाते हैं, संख्या कम हो जाती है स्ट्रिया स्ट्रियाई की, अरे और एक सर्टेन रीजन तक हो जाती हैं। मसल बैंड डिजनरेट हो जाते हैं, टेल इसकी शॉर्टन हो जाती है और बाद में गायब हो जाती है। माउथ 90 डिग्री पर घूम करके पॉइंटेड हो जाता है और फिर रैपिड ग्रोथ करके और एडेसिव पेपिला के पास आ जाता है। And as development goes, the tail become the, uh, more shortened and particularly be drawn into the test. And notochord, dorsal nerve cord और टेल ये सब डिसअपियर हो जाते हैं। प्रोग्रेसिव चेंजेस भी होते हैं इसमें कुछ। प्रोग्रेसिव चेंजेस ये होते हैं कि during metamorphosis some progressive changes occur. Branchial chamber become enlarge, इसका जो ब्रैंकियल चैम्बर है वो एनलार्ज हो जाता है, यानी फेरिंग्स बड़ी हो जाती है और उसमें स्टोमेटा की संख्या बढ़ जाती है। Most pharyngeal portion of the gut gets regenerated to the different parts. तो जो गट के विभिन्न भाग जो है रीजनरेटेड होता है, हो जाते हैं, क्षेत्र क्षेत्र में सीमित हो जाते हैं। Atrium become more extensive and large, atrium बढ़ करके बड़ी हो जाती है, विलम और विलम बड़ी हो जाती है, गोनाड और गोनोडक्ट से अटैच हो जाते हैं, और some structures like the formation stigmata, specialization of pharynx and over development of atrium, ये सब हो जाते हैं। इस प्रकार से ये, इसका डेवलपमेंट है। Thank you.